हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है फ्री Stock Market Classes करके, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज ही के दिन इसी चैनल के ऊपर एक ज़बरदस्त वीडियो यहाँ पे आ चुका है। कुछ ऐसे बिजनेसेस, इनके शेयर्स में अगर आप पैसा लगाते हो तो आने वाले समय में आपको कमाल के रिटर्न्स मिल सकते हैं। सो ज़रूर इस वीडियो को देख लेना, इसका लिंक भी मैंने ऊपर आई बटन पे आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया है। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं कल के दिन, येस्टरडे की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, फ्राइडे की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। सो फ्राइडे के दिन की अगर मैं बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अमेरिकन बाज़ार, हर किसी ने यहाँ पे देखा होगा कि कैसे यहाँ पे अमेरिकन बाज़ार में लगातार हम लोग को धीमे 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 करके गिरावट देखने को मिल रही है। एंड कल की गिरावट तो बहुत ही बड़ी गिरावट थी, दो परसेंट से ज़्यादा की गिरावट, समवेयर अराउंड साढ़े छः सौ पॉइंट के करीब की गिरावट। एंड हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जैसे कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया कि यहाँ पे बाज़ार अगर आप पाँच दिन देखोगे तो ठीक लगेगा, एक महीने की बात करेंगे अमेरिकन बाज़ार तो लगभग एक महीने में आठ परसेंट के आसपास गिरा है। छः महीने की बात करेंगे तो साढ़े पंद्रह परसेंट की गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड एक साल की अगर हम लोग बात करें तो सेम वैसे ही fifteen point six eight percent की गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो धीमे धीमे करके हम लोग को यहाँ पे ये इनके जो बाज़ार में जो प्रॉब्लम चल रही है उसका इम्पैक्ट साफ देखने को यहाँ पे मिल रहा है। जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया भी था, देखिए अगर आप ये एक्सपेक्ट करोगे कि ये इस प्रकार की जो गिरावट हुई थी कोविड, उसी को क्रैश यहाँ पे बोलते हैं, तो दोस्तों ऐसा नहीं है। उसके लिए मतलब बोलते हैं ना, रीज़न भी वैसा अनसर्टन होना चाहिए जो कि आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते। वरना अगर हम लोग नॉर्मल चीज़ों की अगर हम लोग बात करें तो इसी प्रकार से हम लोग को धीमे धीमे करके लोअर लो काटते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड कल के दिन की भी बात करें तो अमेरिकन बाजार पहले हम लोग तीस हज़ार के ऊपर थे इसलिए खुश थे, अभी यहाँ पे हम लोगों को वापस ये उनतीस हज़ार के करीब जाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड जिस प्रकार की ये गिरावट देखने को मिल रही है, क्या ये ट्वेंटी नाइन थाउजेंड को भी सस्टेन कर पाएगा, ये भी अभी एक डाउट लगने यहाँ पे लग चुका है। सो यहाँ पे अमेरिकन बाजार में इतनी ज़्यादा गिरावट क्यों एंड इसका इम्पैक्ट इंडियन मार्केट के ऊपर क्या आएगा या नहीं आएगा, क्या दिक्कतें यहाँ पे हो सकती है, ए टू जेड सारी सिचुएशन मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। एंड मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि चलो दो परसेंट ये गिरा है, एटलीस्ट ये भी कम गिरा है, ये गिरावट और भी बड़ी हो सकती थी अगर एक पर्टिकुलर इवेंट होता तो। तो कल के दिन हम बोल सकते हैं कि थोड़ा बहुत वहाँ से सपोर्ट मिला, वरना ये और भी गिरावट बड़ी यहाँ पे शायद से हो सकती थी। सो वो कौन सी बात है वो भी मैं इसी वीडियो में कवर करूंगा। बट सबसे पहले अमेरिकन बाजार में इतनी गिरावट हुई क्यों, इसके पीछे का रीज़न क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं अमेरिकन बाजार में जो गिरावट हुई इसके पीछे का रीज़न एक ही है कि जॉब्स का डेटा, जॉब्स का रिपोर्ट हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला। एंड जो रिपोर्ट यहाँ पे सामने आया है वो बाजार ने इसके चलते यहाँ पे नेगेटिव रिएक्शन यहाँ पे दिया है। मतलब अगर आप पढ़ोगे रिपोर्ट तो देखा गया तो पॉजिटिव है एंड बट जो रिएक्शन है वो हम लोग को ज़्यादा नेगेटिव देखने को यहाँ पे मिली है। सो ऐसा हुआ क्यों, तो वही मैं अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। बट यही सबसे मेन कॉन्क्रीट रीज़न है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे चेक भी करोगे किसी भी वेबसाइट के ऊपर जाके कि यहाँ पे अमेरिकन बाजार में गिरावट क्यों हुई है, तो जॉब से रिलेटेड जो डेटा यहाँ पे सामने आया है इसी के चलते आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए हर जगह पे जॉब का डेटा सामने आया है, इसी के चलते गिरावट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं DOW JONES फॉल हुआ है बिकॉज जॉब का रिपोर्ट यहाँ पे सामने आया है, जॉब का डेटा देखने को मिला। मतलब ये एक ही रीज़न है जिसके चलते अच्छी खासी गिरावट हम लोग को अमेरिकन बाजार में देखने को यहाँ पे मिली है। सो अभी इसके पीछे का जो असली रीज़न है वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो जॉब, अ, का रेट, जो डेटा हम लोग को देखने को मिला है वो रिलेटिवली हम लोग को स्ट्रांग देखने को मिला है। यस, ये जो डेटा आया है वो अच्छा देखने को यहाँ पे मिला है रिलेटिवली, कंपैरेटिवली अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, एक्सपेक्टेशन किया गया था कि यहाँ पे यूजुअली प्रॉब्लम हो सकता है करके, एंड यहाँ पे जब डेटा स्ट्रांग देखने को यहाँ पे मिला है, मतलब हर कोई यहाँ पे क्या एक्सपेक्ट कर रहा था, यहाँ पे होप क्या कर रहे थे हर कोई कि शायद से अभी मॉनेटरी पॉलिसी थोड़ी सी ईजी हो जाएगी, थोड़ी सी आरामदायक हो जाएगी, इतना बड़ा रेट हाइक नहीं होगा। बट जिस प्रकार का जॉब का डेटा स्ट्रांग आते हुए देखने को यहाँ पे मिला है, इसके चलते माइट भी अभी आने वाले समय में वापस हम लोग को मॉनेटरी पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी मतलब हम लोग एफओएमसी की बात करें, रेट हाइक की बात करें, वो वापस हम लोगों को यहाँ पे बड़े स्तर के ऊपर भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि जो फेडरल रिजर्व का जो मेन एफर्ट्स यहाँ पे रहता है वो INFLATION को ही कूल करने से रिलेटेड यहाँ पे रहने वाला है। बट यहाँ पे जिस प्रकार का डेटा अभी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है, हर कोई यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा था, आप यहाँ पे देख सकते हो कि फेड शायद से जो उनका इंटरेस्ट रेट का जो स्पेस है बढ़ाने का वो शायद से यहाँ पे स्लो यहाँ पे करेगा, क्योंकि जो डेटा यहाँ पे सामने आएगा वो वीक आएगा करके। बट हकीकत में जो डेटा सामने आया है वो अच्छा खासा तगड़ा डेटा हम लोग को देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो दो lakh sixty three thousand jobs add होते हुए देखने को मिल रहे हैं सितंबर मंथ में। सो इतना ज़बरदस्त हम लोग को ये डेटा देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जो कि अगर हम लोग एक्सपेक्टेशन के हिसाब से बात करें तो थोड़ा सा ही यहाँ पे हम लोग को मतलब स्लाइटली लेस देन इकोनॉमिक्स जो एक्सपेक्ट कर रहे थे उसके हिसाब से। एंड अगर आप यहाँ पे देखोगे जो अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड जो रेट है वो हम लोग को गिरते हुए 3.5% तक देखने को मिल रहा है फ्रॉम 3.7%। सो ये जो ये सारी चीज़ें जो हम लोगों को देखने को मिल रही है, इसका ओवरऑल कंक्लूजन क्या निकलेगा? इसका ओवरऑल कंक्लूजन ये है कि अभी भी देखा गया तो वहाँ पे चीज़ें हम लोग को मजबूत ही देखने को मिल रही है एंड फेड के हाथ वापस खुल जाएंगे। वापस खुल जाएंगे मतलब आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो ये डेटा हम लोग को देखने को मिला, इसके चलते जो जॉब के फिगर यहाँ पे सामने आए हैं तो ये बताता है कि सफिशिएंट जॉब मार्केट यहाँ पे फिलहाल तो स्ट्रेंथ यहाँ पे दिखा रहा है। एंड इसके चलते यहाँ पे आप देख सकते हैं another large interest rate hike in November ये हम लोगों को शायद से देखने को यहाँ पे मिल सकता है। मतलब ये स्थिति बता रही है कि बाजार अभी भी स्ट्रांग नजर यहाँ पे आ रहा है जिस प्रकार का डेटा देखने को मिल रहा है। तो चलिए एक और बड़ा रेट हाइक कर लेते, शायद से बाजार इस चीज़ को झेल सकता है। एंड इसीलिए यहाँ पे हम लोगों को अमेरिकन बाजार में यही मतलब लोग पकड़ कर चल रहे हैं। आपको पता है मार्केट में यहाँ पे भविष्य में क्या हो सकता है पॉसिबिलिटी, इसी के ऊपर आज दाव लगाया जाता है।
होगा नहीं होगा वो तो भविष्य में ही पता चलेगा, बट अभी यहाँ पे लोग क्या मान के चल रहे हैं कि बाजार अभी भी स्ट्रांग यहाँ पे चल रहा है, जो डेटा देखने को मिल रहा है स्ट्रांग देखने को मिल रहा है, तो बाजार अभी भी बड़े रेट हाइक को झेल सकता है, वो उसकी कैपेबिलिटी है। एंड इसके चलते बड़ा रेट हाइक मतलब ऑलरेडी 75 बेसिस पॉइंट हैट्रिक देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, शायद से फोर्थ टाइम भी 75 बेसिस पॉइंट का रेट हाइक हो सकता है, ये भी अभी हर कोई यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा है। एंड इसी के चलते हम लोगों को ये गिरावट यहाँ पे कंटिन्यू होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो आप देख सकते हैं 600 पॉइंट ऐसे ही नहीं गिरा है, मतलब डेटा तो पॉजिटिव आया बट जो इंपैक्ट यहाँ पे हम लोग को देखने को मिला वो नेगेटिव ही रहने वाला है, क्योंकि रेट हाइक के लिए यहाँ पे तैयार हो जाओ। अगेन कह रहा हूँ 75 फोर्थ टाइम भी यहाँ पे हो सकता है। एंड इसीलिए अमेरिकन बाजार में गिरावट देखने को मिली। जितने भी उनके जो बाकी के इंडेक्स है, नैस्डैक की अगर हम लोग बात करें, एस एन पी 500 की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो 2.80, नैस्डैक की अगर बात करें तो 3.80, मतलब बड़े-बड़े करेक्शंस एंड गिरावटें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। एंड ये जो बात यहाँ पे हुई है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, वो और भी यहाँ पे खतरनाक हो सकती थी अगर क्रेडिट स्विस से रिलेटेड हम लोग को पॉजिटिव न्यूज़ देखने को नहीं मिलती थी। कल के दिन मैंने वीडियो बना के आप लोगों को बताया था कि क्रेडिट स्विस ने एक अच्छा ऐलान किया, जिसके चलते आप देख सकते हो मैंने वीडियो बनाया था तभी तो 5-6% तेज थी, बाद में आप देख सकते हो यहाँ पे 13% की बड़ी तेजी आई। अभी कुछ लोगों का ये भी कहना है सर क्या ये फंसा सकता है? देखिए कोई भी कंपनी डूब रही है तो वो हाथ पैर तो मारेगा ही ना। अगर आप डूब रहे हो पानी में, अगर आपको फेंक दिया जाए, आपको स्विमिंग नहीं आता है, आप कुछ तो कोशिश करोगे ना, तो वो कोशिश ही तो यहाँ पे कर रहे हैं। अभी डूबेगा नहीं डूबेगा ये तो समय ही बताएगा कि ये एक्चुअल में क्या यहाँ पे हो रहा है करके। बट जो एक राहत वाली बात उन्होंने बताई है कि लेमन ब्रदर जैसी जो उनकी हालत यहाँ पे होने वाली है वो फिलहाल तो यहाँ पे टलती हुई देखने को मिल रहा है, क्योंकि उन्होंने बायबैक अनाउंस किया, जिसके चलते इनकी बॉन्ड का जो, जो हम लोगों को जो, अ, वैल्यू अभी जो देखने को यहाँ पे मिल रहा था, लोग लगातार यहाँ पे बेच रहे थे, ये खुद ही खरीद रहे हैं। एंड इसके चलते जो यील्ड बढ़ रहा था वो थोड़ा रुकते हुए देखने को मिला। एंड जो इंश्योरेंस प्रीमियम भी रहता है बॉन्ड से रिलेटेड, जो मैंने आप लोगों को बताया था आसान भाषा में, वो भी अभी धीमे धीमे करके नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो कोशिश तो हर कोई करेगा ही कंपनी को डूबने से रिलेटेड, तो वही चीज़ें हम लोग को यहाँ पे फिलहाल तो देखने को मिल रही है। जैसे मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि अगर क्रेडिट स्विस की हालत और भी बद से बदतर होती तो बाजार को एक और एक्स्ट्रा रीजन मिल जाता, क्योंकि ये वर्ल्ड का बहुत बड़ा बैंकर, आप सब लोगों को पता है, इन्वेस्टमेंट बैंक है। सो इसका डूबना मतलब डेफिनेटली बहुत सारे दुनिया भर के लिए प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन क्रिएट यहाँ पे कर सकता है। बट फिलहाल तो ये टेम्पररी बेसिस के ऊपर क्यों ना हो, सिचुएशन थोड़ी सी राहत देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। अभी आगे क्या होगा उसके लिए हम लोगों को क्रेडिट स्विस के ऊपर डिटेल में फोकस रखना पड़ेगा। सो, यहाँ पे यही सारी चीज़ें आप सब लोगों को याद होगा। जेफरीज की ये एक रिपोर्ट सामने आई थी दो दिन पहले, तो ये बात मैंने नहीं कही थी, जेफरीज ने अपने रिपोर्ट में बताई थी कि जेफरीज एक्सपेक्ट कर रहा है कि NIFTY वापस रीटेस्ट कर सकता है पंद्रह पाँच सौ। देखिए ये लेवल छोड़ दो, पंद्रह पाँच सौ जाएगा, पंद्रह सोलह जाएगा, अठारह जाएगा, उन्नीस जाएगा, दस आएगा, वो छोड़ो। बट उन्होंने ये एक्सपेक्ट क्यों किया था, उसके पीछे का रीज़न ही यही था कि अमेरिकन बाजार में फिलहाल जो जिस प्रकार के डेटा सामने आएंगे वो रेट हाइक को बढ़ावा देने वाले डेटा रहेंगे। एंड ये साल खत्म होते होते और दो बार हम लोगों को यहाँ पे एफओएमसी की बैठक देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो दो बार रेट हाइक यहाँ पे होने वाले और वो मजबूत रेट हाइक होंगे एंड इसके चलते दुनिया भर के बाजार में प्रेशर देखने को मिलेगा एंड वही प्रेशर हमारे भारत के बाजार की ओर पास ऑन होगा। ये रिपोर्ट में उन्होंने सारी बातें यहाँ पे बताई थी, जो कि फिलहाल हम लोग को उसी ट्रैक के ऊपर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो क्या इसके चलते डरने की जरूरत है? मैंने अगेन आप लोगों को कहा इसके चलते डरने की जरूरत नहीं, कुछ लोग तो डरते ही रहते हैं तो उनका तो मैं कुछ यहाँ पे कर नहीं सकता। आप में क्लैरिटी होनी चाहिए, बाजार में आए हो तो ये हमेशा का चीज़ है, बिल्कुल यहाँ पे चलता ही रहता है। सो इसके चलते आप लोगों ने बिल्कुल भी डरने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। एंड वैसे देखा गया तो इंडिया की पोजीशन बाकी देश से हम लोग को मजबूती देखने को मिल रही है, बट इसका अर्थ ये नहीं कि हम लोग रॉकेट की तरफ बीस पच्चीस हज़ार पे चले जाएंगे। हमारा मार्केट थोड़ा कंसोलिडेट चलता रहेगा। एंड आपको पता है कि जिस जब मार्केट ऐसा फ्लैट चलता है, कोई स्टॉक फ्लैट चलते हैं, मैक्सिमम लोग बाजार को छोड़ देते हैं क्योंकि वो बोर हो जाते हैं, उनको क्विक रिटर्न चाहिए होते हैं। बट एज अ अच्छे इन्वेस्टर मैं आपको बस इतना ही कहना चाहूँगा कि ऐसे बाजार से आप लोगों ने बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट ऐसा ही बा, बाजार बाद में आप लोगों को बड़ी तेज़ी की ओर यहाँ पे लेकर चले जाते हैं। नो डाउट फिलहाल ग्लोबली मार्केट में वो प्रेशर देखने को मिल रहा है, वो हमारे मार्केट में भी साफ साफ देखने को यहाँ पे मिल रहा है। वो ज़्यादा गिरावट नहीं है, पंद्रह सोलह परसेंट थोड़ी ना हम गिरे, केवल तीन परसेंट यहाँ पे गिरे हैं। सो, यहाँ पे ये बहुत ही अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है इंडियन मार्केट में। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का विजन लेके चल रहे हो तो आपको बहुत अच्छा खासा फायदा यहाँ पे होने वाला है। सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है कि आपको होल्ड, वो टॉर्चर आपको झेलना आना चाहिए। जिसने टॉर्चर झेल लिया 2020 में तो सबसे बड़ा टॉर्चर था जो क्रैश आया था। सो, जिसने वो झेल लिया उसको बाद में वो गजब के रिटर्न मिले, और जिसने वो टॉर्चर नहीं झेला वो भाग गए, वो पछता रहे हैं। सो, ये भी सिचुएशन सेम ही रहने वाली है। अभी का जो टॉर्चर है वो फ्लैट वाला टॉर्चर है कि बाजार मूव ही नहीं हो रहा है। सो, ये जो टॉर्चर अगर आप जो झेलेगा बाद में बाजार 20-25 पे चला जाएगा तो वो बाद में रिग्रेट करेंगे। तो बने रहिए अच्छे कंपनी में, आपको रिटर्न जरूर मिलेगा। सो, आशा करता हूँ जितनी भी बातें थी सारी यहाँ पे मैंने कवर कर ली है। वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को दे दी है। 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।